नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रसाथ जादो, आपका स्वागत करता हूँ रवीव माज़ा के एक और एपिसोड में और आज के एपिसोड में हम लोग बात करने वाले हैं LG 8L RO Plus UV Water Purifier with Stainless Steel Tank and In-Tank UV Sterilization Water Purifier के बारे में तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि इस Water Purifier में क्या special है और इसके pros on cons क्या है साथ में हम लोग देखेंगे कि अगर आप ये machine लेने के बारे में सोच रहे होंगे तो आपको consequence बातों का ध्यान रखना चाहिए और ये कैसे perform करता है So without wasting any time दोस्तों, let's get started दोस्तों आप से निवेदन हैं कि आप हमारे YouTube चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दिजे सब्सक्राइब करने के लिए बटन प्रेस करके हमारा बेल आइकान प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि UV प्रकार के जो लेटेस्ट अपडेट से आपको हमेशा मिलते रहें मैं हूँ प्रसाद जादो और आज आपको बताने वाला हूँ LG के वाटर प्यूरिफायर के बारे में जो है आरो प्लस UV 8 लीटर का वाटर स्टोरेज है जिसके अंदर यूनीक इन टैंक UV स्टेरिलाजेशन ओप्शन है Stainless Steel की वाटर टैंक है और दोस्तो Easy Access Water Purifier का साथ में इसके Mineral Boosting Technology भी है तो दोस्तो जानते है पूरे प्यूरिफायर के बारे में तो दोस्तो देगने में या वाटर प्यूरिफायर बहुत ही ELEGAT Hै साथ में आपको मिलता है on display tankful indicator और UV sterilization का indicator साथ में power indicator नीचे आपको tap मिलता है, easy access tap है, इसके अंदर आपको stainless steel की water purifier tank मिलती है जो आती है 10 years की company की warranty की साथ में, तो दोस्तों आपको water purifier के साथ में confused नहीं होना है यह जो warranty है, यह सिर्फ stainless steel tank के लिए है, second इसका unique feature यह है कि यह maintenance के लिए बहुत ही easy है because इसका maintenance access जो है, वो front की तरफ है, यानि कि आपको जब भी water purifier को service करना है तो पूरा machine नीचे उतारने की जरुरत नहीं है, जहाँ पर वो mountain है, वही से ही आप उसे service कर पाएंगे because इसका जो आगे का panel है, वो nickel के आता है, और सीदे सीदे आपको सारे के सारे accessible purifiers आपको नजर आते है जहाँ से आप उन्हें easily clean कर सकते हैं, या फिर replace कर सकते हैं अगर technology की बात की जाए, तो इसके अंदर आपको RO और UV दोनों option आ जादे हैं, यानि कि आपका जो purifying technology है, वो reverse osmosis होने के बाद में ultraviolet के साथ ये purify होता है, साथ में जब ये पानी आपके tank के अंदर store होता है, तो ये periodically वो UV light जो है, जो इसके tank के अंदर installed है, उसके सायदा से उसे periodically sterilize करता रहता है यानि कि आप कभी भी पानी अगर पीना चाहता है, तो आपको sterilized UV water मिलता है इसके अंदर mineral addition technology, cartridge based है, जो आपको mineral cartridge के सायदा से आपके पानी में mineral add करके देती है तीसरा unique feature इसका ही है, इसकी जो water tank ही, ये पूरी तरह से air tight है, यानि कि इसके अंदर किसी भी प्रकार से कोई भी foreign object, या फिर kitanu, या फिर cockroach, या कोई भी कीडा, जिव जनतु जा है, उसके अंदर नहीं जा सकता, बिकॉज ये पूरी तरह से air tight है, इसलिए आपको हमेशा pure water मिलता है इसके साथ में आपको LG की तरफ से free service भी मिलती है, जिसके अंदर आपको digital sterilizing technology यानि की एक छोटा सा unit होता है, जिसके अंदर से आपके purifier के अंदर cleaning chemical को circulate किया जाता है, जिसके बज़े से आपका पूरे सारे in-line cartridges जो है, वो clean हो जाते हैं, और वो जो पानी वो reject water से बाहर निकल जाता है, तो ये जो है, ये technology पूरी तरह से LG की technology है, लेने के बाद में 3 visits, जिसके अंदर आपको 3 free digital sterilizing care का option मिल जाता है, और साथ में 3 free outside filters भी मिलते हैं 1 year के लिए, जो की according to LG, एक complimentary package है, इस water purifier के साथ में आता है, तो जी हाँ दोस्तों, हमने बात की है, इसके products के features के बारे में, तो चले जल्दी से दिखते हैं, pros and cons इस water purifier के, सबसे पहले आते हैं हम लोग pros की तरफ, सबसे पहला pro इसका यही है, कि इसके अंदर एक stainless steel की UV tank है, जिसके अंदर एक LED system installed है, जिसके बज़े से stored water को periodically sterilize करता रहता है, दूसरा जो pro है, इसका इसकी जो design है, बहुत ही unique है, इसका जो service option, जो है, front accessible है, जिसके बज़े से यह easily service किया जा सकता है, जो कि एक बहुत अच्छा plus point है, और तीसरा और आखरी जो plus point इसका ही है कि इसके साथ में जो cleaning technology इस्तेमाल की है, जिसके बज़े से आपका हर एक filter जो है, वो clean हो जाता है, तो चलिए बढ़ते हैं इसके cons की, यानि कि negative sides के तरफ, दोस्तों, जो negative side इसका main यही है, कि जो service availability है, यो major cities में इसकी available है, लेकिन rural जगा पे, कई-कई जगाओ पे, इसकी service जो है, अभी तक available नहीं हो पाई है, लेकिन major cities, जो है, बड़े-बड़े cities वहाँ पे, इसकी service आराम से available हो जाती है, दूसरा जो है, कौन इसका यह है, कि इसके जो filters है, ये unique है, जो एक plus point भी है, और एक negative point भी है, यानि कि अगर आपको, कई reasons के बज़े से, इसके जो service company की त हो पाएंगे, इसलिए दोस्तों, आपको अगर service करना है, तो इसको आपको authorized service center से ही कराना पड़ता है, because इसके purifier के जो filters है, वो आपको बाहर easily available नहीं हो पाते हैं, आपको अगर इसके उपर deals चाहिए होंगे, तो आप किसी भी नजदी की reliance store पे भी check out कर सकते हैं, जहाँ प और दोस्तों, genuinely मुझे यह लगता है कि यह water purifier एक बहुत ही अच्छा water purifier है, इस range में, और अगर आप इसे लेना चाहते हैं, तो बिलकुल आप इसे खरीद सकते हैं, तो thanks for watching, दोस्तो, take care, bye bye, जैहिन! कर सकत którą आप सब एकmersेowią कि तो सेरो हार इसे घराति को पे एक एक भी टाप कि अठा हैं, अधिन का लुशा, क बाला一點, झार 2 आप, कि उड़ते हैं, राति दो आपके तो किसी आपे मृभाने में, रहाला हैं, और दोनुन कि घरा ayan वकता हैं, तो ऑला रहां जि़ों सेत about किक